हर्याणा बीजेपी प्रिभारी अनिल ज्यान का कहना है कि हमने जूटे वादे नहीं किये और नहीं हम फ्री वाली राजनी ती करते हैं बीजेपी को संकल पत्र को लेकर अनिल ज्यान से खास बाचीत की है आर्नाइम टीवी में है जई-क हर्याना के सपन को साकार करने के लिए भाजपने गोशना पत्र जारी किया है उस अंगल पत्र के रूप में दर्सल उनका वीज़न क्या है इसि पर जाते हैं जैन साफ 2024 तक का एक नया सपना आपने देखा हर्याणा को ले करके कितना साकार होते हुए देखते हैं और दरसल जो दुसरी पार्टी ने गोश्णा पत्र जारी किया उन में से तुल्लात्मा आपका वीजन किया देखिए हमने जो गोश्णा पत्र इसको संकल पत्र कहा है पि हम जो कहते हैं उस पर उतरते खरा उतरते हैं यह हमारा विजन डोक्यूमेंट है हम इस विजन के आदार पर पांस साल चलाएंगे और इसके साथ-साथ जो समसामा एक चीज़े होंगी उनको इंक्लूड करेंगे ऐसा हमारा मनतब्य है वह माना जा रहा है कि कांगरस करें कि हम अगर सक्ता में आये तो तीन सो इनिट विजली फ्री देंगे आपके में बिजली को लेकर के कोई चर्चा नहीं है वह कहते कि हैंपा सेजार पैंशन देंगे वह कहते हैं महिलाओं को सब कुछ फूरी देंगे आपको लगता कि फू समस्ति है उनको आना नहीं है और उनके पास करने के लिए कुछ है नहीं जिन राज्यों में उन्होंने जूट का प्रूंदा पेश किया था अब वो सब कप पोलंदा पेश करती है ड को सला पत्र पेश लगोंदा करती है एक बात जैसे लोग अपने पार सकें 앤-प्रदेश में जो करता नहीं वाना पाना करसें वीद्धा पेंशन में हर साल सरकार बढ़ोतरी करती है इस बार आपने लिखा है कि अपने की जो महंगाई बढ़ता होगा उसके इसाफ से बढ़ोतरी की जाए लगता ने कि जनता को आशकता थी कि थोड़ा सा सरकार पेंशन लेगी तो जो बुजूर्ग हैं जो वृद्धा हैं उनको माला माला हो एक जार इस आधार पर सारी चीजें जनता के सामने पेश की हैं और हम जो कहते हैं वो करते हैं और जो हमने पिछे किया है कहा है वो किया है इसी के आधार पर हमने ये गोश्रा पत्र अपना संकल पत्र बनाया है और इसमें कितने फिनेंसियल इंप्लिकेशन आएंगे कैसे हम फिनें किती कर रहें उसमें धाराता लोड ठोस चीजें वीडियो जलने सीया राम के साथ कुमार रमेश आर्नाइटीवी चड़ीगर